तो एक आज बस बंचे में सभी लोगों का एक सबना जरूर होता है कि कास हम गाएब को पाते हैं लेकिन गाएज येसा पोसिबल नहीं है लेकिन गाएज आज में आपको एक एसी चीज बना करके दिकाने वाला हूँ जो किसी भी चीज को गाएब कर सकती हैं लेकिन गैज यह तो एक सिंपल सी वीडियो एडिटिंग ट्रिक दी लेकिन गैज आज में आपको सच में एक ऐसी चीज बनागर के दिखाने वाला हूँ जो किसी भी चीज को इनिविजिवल यानि की गायब कर सकते हैं और गैज इस चीज को मैं सिंपल सी साइंस का यूज करक इसका डायमेटर है पांच सेंटीमेटर और गैज इसके लोग में जुरुत पड़ेगी दो बोक्स और एक स्केल की और गैज यह दोनों मुबाइल के बोक्स हैं आपको इसी भी चीज यूज कर सकते हैं बस ध्यान रहे उसका जो हाई टे हो दस सेंटीमेटर से कम नहीं होना चाहिए सबसे पहले तो में एक मार्क लगाना है 12 सेंटीमेटर का और जब इसके बाद जहां पर 12 सेंटीमेटर लगाए हैं वहां से माप करके 29 सेंटीमेटर पर अगला मार्क लगाना हैं और जब जो 29 सेंटीमेटर पर मार्क लगाया है यहां से माप करके 44 सेंटीमेटर आगे एक और मार्क लगाना है और गई जो उन्हें 12 cm का मार्क लगाया था वहाँ पर इस बॉक्स को रख देना है और गई जो 13 cm का मार्क लगाया था वहाँ पर हमें दूसरे बॉक्स को रख देना है और गए जो मैंने 54 cm का मार्क लगाया है तो वहाँ पर हमें कोई से भी चीज रखनी है जिस पर हमें पॉकस करना है वहाँ पर मैं उस वाली टेबल को रख देता हूँ और गए जब हमारा जो बड़ा वाला मेगनिपाइंग गलास है उसको में पस्ट बोक्स पर लगा देना है इसके लिए मैं इस मेगनिपाइंग गलास को इस गलू से चिपका देता हूँ और गई जो मारा छोटा वाला मेगनिपाइंग गलास हैं उसको मैंने कार्डबोर्ड पर एकुछ इस तरह से चिपका दिया हैं क्यों गेज इस वाले मेगनिपाइंग गलास को में आगे पीछे आभी रिएड़स्ट करना की जुरूत पड़ेगी और गई जब हमें इन दोनों लेंज को उस टेबल पर फोकस करना है हैं सो गई जमारा जो सेटब हैं और भी पूरी तरह से त्यार हैं सो गई चली इससे इस डंडे को इन्यूजिबल कराने की कोशिच करते हैं और लुकाट गईज इस वरक अमेजिग यार इस डंडे को बहुती असानी से गाइब कर दिया को बहँ हैं और जिस भी चीज़कों में गयब करना है उसकों में इस सेगेंड वाले लेंज के पीछे कुछ इस तरह से ले जाना होता है वह जाब इसके आगे ले जाओगे तो यह वर्क नहीं करेगा और गयच सामने से दिकाय देगी लेकिन इसेगेंड वाले लेंज के पीछे से बिलकुल भी दिकाय नहीं देगी अजय देगे यह दोने लेंज को पॉकस नहीं किया तो वह यह कुछ इस तरह से काम गरेगा इसलिए गाई जिनको अच्छे से फोकस करना बहुत ही जरूरी है आपने इना बहुत ही मज़िदार चीज़ लेकिन गाई यह तो सिर्फ चोटी वाले लेंस थे इसलिए चोटी चोटी चीज़ों को ही गयब कर पाए लेकिन गाई जिए क्या होगा गारम बड़े वाले लेंस लगाए और गाई उन लेंसों के पीचे किसी इनसान को बेस दें सो गयज यह उनस इनसान को भी गयब कर सकते हैं और गयज इस चीज़ को मिन फेटर जुरूर ट्राइ करेंगे इस तरी के और भी मज़दार यूडिट के लिए मैं चनल को सब्सकाइब अब बिसकोल भी मत ब ना difे चलिड़ आर सकते हैं को अा हुआ कर भी मत भी मत तर चेक लिए मत बाद हाुआ।